एक बात ध्यान रखिए, जो लोग चाहते हैं कि घर में खूब धन धान्य बना रहे, कुछ चीज़ें आज नोट कर लीजिए। वो ये है कि एक तो आप अपने रसोई घर में सफाई बहुत रखिए, रसोई घर को पवित्र रखिए, रसोई घर में एक जल का घड़ा भर करके रखिए, एक जलपात्र रसोई घर में भरा हुआ रखा रहना चाहिए। उसमें से जल उपयोग कर सकते हैं, लेकिन वो घड़ा आधे से ज़्यादा खाली नहीं होना चाहिए। आप तो तुलसी की पूजा करते हैं, उन तुलसी जी में जो जल चढ़ाते हैं वो इतना चढ़ाएं कि वो जल बह कर के बाहर ना जाए। गमले से बाहर बहेगा तो वह अच्छा नहीं है, अच्छा लक्षण नहीं है। जल चढ़ाएं वो उसी में रह जाए। आने वाले अतिथियों का खूब सम्मान करें। जिन घरों में अतिथि का सम्मान नहीं होता उन घरों में लक्ष्मी जी नहीं रहती। जिन घरों में बुजुर्गों का सम्मान नहीं होता उन घरों में लक्ष्मी नहीं रहती। तो खूब बुजुर्गों का सम्मान खूब करिए, अतिथि का सत्कार खूब करिए, अपने से पहले बुजुर्गों को भोजन कराइए। जिन घरों में बुजुर्गों को भूखा छोड़ करके और गृह स्वामी या स्वामी गृह स्वामिनी भोजन कर लेती हैं, बच्चों को भूखा छोड़कर घर के मालिक मालकिन भोजन कर लेते हैं, नौकर को भूखा छोड़कर भोजन कर लेते हैं, तो उसका बड़ा भारी प्रायश्चित है, बड़ा दोष लगता है, लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है। तो इस तरह की गलतियां कभी ना करें। आप बुजुर्गों का खूब आदर करें, अतिथि का खूब सम्मान करें। अतिथि सम्मान जिस घर में नहीं होगा उस घर में लक्ष्मी कृपा नहीं करेंगी। अतिथि का सम्मान करना चाहिए।